हेलो दोस्तो दो मिनट सिरीज के अंदर आपका स्वागित है दोस्तो यह दो मिनट नहीं यह बेसिकली वो मिनट है जिससे आपके एक्जाम के अंदर दो मांक से आ सपते हैं तो ख्वीक लिए चोटा सा टॉपिक है पॉपुलर टेस्ट टो डिटर्माइनिक एज होता कहा कि मा बात बने तो साइंटिफिक मैथड भी है साइंटिफिक मैथड के अंदर सबसे ज़रा इंपॉर्टन है वह है ऑस्टिफकेशन टेस्ट ऑस्टिफकेशन के अंदर क्या होता है बच्चे की आप देखो रबड़ जैसी हड़िया होती है तो बैड़ से नीचे गिर जाए कितनी हड़ियां हाड होगी उसके हिसाब से जो है बेसिकली यह चेक करते को उसकी एज कितनी होगी अब यह 25-26 साल के बाद जो है वहां पर इस मैथड को नहीं यूज करते क्यों कि तब तक तो हड़ियां जो है सारी मिचिवर हो चुकी होती है फिर तो टूटनी चुरू हो सकता है हां लेकिन साइड के लिए ठीक है कि उसके बाकी evidence के साथ इसको मिलाया जा सकता है wisdom ठीक है अगल की दार की बात हम करते हैं तो उसकी एज देख लो ठीक है 21-22 साल के आसपास जो है वह आ जाता है तो वहां पर भी उसके base के उपर जो है वह हम determine कर सकते है दैन उसके ब सब्सक्राइब कर सकते हो जीएस जीएस का भी और combine भी आप यहां पर ले सकते हो कॉल करें email करें या खुद आएं आपका सवागत है ठीक है अब बात करते नेक्स्ट वह है epigenetic clock यह इंडिया के अंदर इतना ज़्यादा explore नहीं हुआ यह बिसिकल क्या होता है डियने के साथ पीसी से यूज करती है कि अंडर 19 किसी ने खेल ला है पता चला है कि वह बड़ी एज का अंडर 19 खेल गया तो यह x-ray होते हैं कुछ bones के होते हैं जो जिनके अंदर काफी ज़्यादा changes आती है तो उनके जो है basically यहां पर maturity test यहां पर होते हैं ठीक है जैसे हम बात करते हैं pelvis की sternum की clinical की तो उनके जो है basically x-ray होते हैं कि उनके अंदर काफी ज़्यादा change आता है वहां से determine करना easy है अगर आप देखोगे यह chromosome है इसके जो यह cap होते है ठीक है इसके base के उपर भी जो है age को determine किया जाता है sexuality के हिजाब से अलग अलग maturation होती है school record का आपको बता है ठीक है तो यह कुछ test है जो आपको एक सीधा question आ सकता है I hope कि हमने quickly उसको cover किया है so this is all, मिलते है next time, thank you very much